गुट मॉर्निंग स्टूरन चुलो आज हम मेरी कुल भूप में यूनिट टू पोयम है आय मलक्की इस कविता में बच्चो एक लड़की है जो अपनी भावनाई व्याक्ति करती है जिसे के उसे एक तीतली बनना है मेना, मचली, हाती या कंगारू अधर्वाइस ओक्टबस होता तो वो कितनी खूस होती के इन जिसे और वो भगवान को धन्यवाद कहती के वो अपने आपको एक भागेशाली बानती है तो थोड़ा चुलो हम कविता रीड करते हैं फिर उसे समझने का प्रैक्त न करेंगे ओके I am lucky if I wear a butterfly I will be thankful for my wings If I wear a mela in a tree I will be thankful that cool for a tree क्या कहना चाते हैं बच्ची यहाँ पर कि if I wear a butterfly अगर मैं एक butterfly होती ओके क्या कहना चाते हैं कि मैं एक butterfly होती तो मैं मैं अपने पंको को फैंक पंको को thank you कहती thankful कहती ओके अगर मैं मेना होती मेना होती तो मैं अपने singing को मेना होती अगर मैं पेर पर वेठी मेना होती तो मैं मैं गा सकती, तो मैं धन्यवाद कहती, अगर मैं बच्चो कि if I wear a butterfly, I will be thankful for my wings, अगर मैं butterfly होती, तो मैं अपने पंखो को thank you कहती, अगर मैं एक पेड़ पे बेटी हुई मेना होती, तो मैं अपने गाने को धन्यवाद कहती, अगर मैं एक दरिया में तेरते हुई मचली को देखा है आपने, कभी दरिया में तेरते हुए, वो उपर नीचे, इस तरह से दोड़ती रहती है, कि तेरती है, वीगल वीगल ग्री करती है, यह एक मचली फीश होती है, जो समुद्र में तेरती हुई मचली होती है, उसे एक उत्सा होता है, इसलिए वो अपने आपको thankful कहती, अंत में क्या कहते हैं, कि जश्ट आई तेरती हैं, कि जश्ट आई तेरती हुई में बहुती भागी शाली हूँ, आप नहीं बट में, क्यों यहाँ पर भागी शाली हैं, अगर में एलिफंट होती, तो बहुत ही भागी शाली होती, यदि में हार्थी होती, तो बहुत ही भागी शाली होती, क्यों बागी शाली होती? तो I will be thankful that I can raise my trunk, क्यों धन्यवाद कहती हैं, हाथी क्या करते हैं, अपनी सुन्ट से पानी डालता हैं, ट्रंक, raise my trunk, क्योंकि अपनी सुन्ट उठार सकती हैं, इसलिए में धन्यवाद देती हूँ, फिर next day, if I wear a kangaroo, I will try to hope, अगर मैं kangaroo होती, तो उपर चान तक कुछने का प्रयास करती, देखुँ हैं पर, if I wear a kangaroo, I will try hope, right up to moon, चान तक कुछने का प्रयास करती, समझ मैं पच्चू, फिर if I wear an octopus, I will be thankful for my eights अंप, ऑक्टोबस को कितने आम सोते हैं, eight अंप, कितने होते हैं, eight अंप, तो अगर मैं एक octopus होती, तो मैं अपने eights अंप को thankful कहती, समझ मैं ना, क्यों thankful कहती, अर्ष्ट भुजा होते हैं, एक दो नहीं पर eight भुजाए होते हैं, इसलिए मैं धन्यवार देती, इसलिए बस, so I just think I am lucky to me, not you but me, अगर इसलिए मैं बस इतना ही सोचती हूँ कि तुम जैसी नहीं, बलके मैं अपने जिसी हूँ, okay, what do you think you want to be, do you want to be like me, or just you, just you, अब यहाँ क्या करें, कि तुम, what do you think you want to be, तुम मुझे एक बताना चाहते हो, कि do you want to like me, तुम मेरी तरह बनना चाहते हो, या केवल अपनी तरह, केवल अपनी ही तरह, देखो बच्चो, यह इस पोयम में I am lucky, हम जैसे हैं वैसे ही ठीक है, okay, क्या बोला चाहते हैं कि हम जैसे हैं वैसे ही ठीक है, okay, हम वैसे ही लग्की हैं, अगर आप अपने आप में ही खुश हो, आप दूसरों की तरह बनना चाहते हो, नहीं बनना चाहते हैं न हम, कभी भी दूसरों की तरह नहीं बनना चाहते हैं, हम अपने आप में ही सही है, ऐसा इस कविता में कहना चाहती हूँ I am lucky क्या है? चलो एक बार में कविता आपको अच्छी तरह फिर से पढ़ के दिखाती हूँ If I were a potato fly I would be thankful for my wings If I were a manna in a tree I would be thankful that I could sing If I were a fish in a sea I would be thankful That I can regal and giggle with me So I just think I am lucky to me मैं बहुत अक्यी हूँ क्योंकि मैं मैं हूँ Not you, but you मैं तुमारी तरह नहीं हूँ But मैं अपने ही तरह हूँ हम अपने में खुश रहना चाहते हैं देखो यहाँ पर है butterfly Butterfly होती तो उसकी पंक होती है फिर यहाँ पर मेना होती अगर वो फीश होती तो ग्रीगल वीगल कर सकती पानी में ऐसे उपर नीचे नाचती कुटती है ना प्रीक तेरती फिर elephant होती तो क्या कर सकती अपने सून्ड उठाती पानी देखो यहाँ पर सून्ड उठाती अगर वो कांगारू कांगारू होती तो क्या करती मून पे मून तक एक जंप लगाती होक मत्रब के कूद ना जंप लगाना फिर एक octopus होती तो उसकी कितने आमस होती 8 आमस होती है तो यह कविता में यही हमें समझाना चाहते क्या तुम भी इस तरह से किसी दिसरे की तरह बनना चाहते हो ऐसा हमें question पूछा है बच्चो न्यू वर्ट राइट करना है बटरफ्लाई मीना फिस कांगारू ओक्टबस बच्चो अभी आपको समझ नाहीं है अभी यह poem आपको only write करना है लीखना है आपकी नौडबुक में question answer में आपको लीख वाँगी मैं आपको पीख भेजूंगी उस तरह से आपको complete कर देना है answer के साथ में देखके आपको note book में write करना है question answer में आपको provide कर दबा दूंगी homework में यह video आती है वहाँ पर link करती है वही पर भी आपको इसके question answer मिल जाएंगे यहाँ पर exercise है complete this sentence animals and action butterfly action है can fly butterfly fly करता है ना मेना क्या करती है can sing हमने अभी देखा can regal विगल कौन करता है fish and elephant क्या करता है can raise the trunk अपनी सूर उठाता है फिर can hope hope कौन करता है kangaroo and you आप क्या करते हो dance eat eating करते हो eat I can eat I can dance आप ऐसे लिग सकते हो I can dance eating eat कर सकते हो eating fish singing play okay आपको जिसे लिखना है वैसे लिख सकते हो आप कमन परस्टन okay यह आपको feel कर देना है okay now talk यह only talk है यह से लिखना नहीं है okay जो भी लिखना होगा मैं आपको करवा दूगे why do you think the butterfly like its wing क्या कहरें के butterfly को अपनी wings क्यों पसंद है तितली को अपनी butterfly को अपनी wings क्यों पसंद है क्योंकि वो butterfly butterfly अपनी wings की वेज़े से ही सुन्दर दिखते है न they look beautiful and she can fly with this wing butterfly की wings किती है रंग बे रंगी होती है colorful होती है तो उसकी वेज़े से ही बहुत ही सुन्दर दिखाई दिखते है okay और they look beautiful and she can fly with this wings ये खाले बोलना है लेकना नहीं होती what can the miena do miena क्या करते है sing of course miena can sing what can you do sing, paint, write आप क्या करते हो गाना गाते हो painting करते हो write करते हो लिखते हो कुछ आप जो करते हो लिख रहे है okay do you think the fish was really happy to be in the water या पानी पानी में भी मचली खूस है मचली पानी में खूस है really happy है ऐसा पूछा तो yes हम अपने घर में खूस रहते हैं बच्चे गार्डन में खूस रहते हैं या ना प्ले करते हैं तो इसी तरह fish भी पानी में रहके खूस रहती है या ना what are the lucky things they have happened to you tell your friends in the class चलो आप अपनी कुछ जिस के लिए lucky मानते हो अपने आपको तो आपको friend को share करना है ओके now kang has a dream चलो यह सुनना है आपको kang has a dream kang flew into the sky kang has a dream kang flew into the sky he flew to the moon he flew through a cloud he sleep down a tree kang walk up with a peg अभी नाव silence game यह game है बच्चो चलो यहाँ पर क्या बोले close your eyes hear your teacher say the following words butterfly, mina, fish, elephant का अगरू अभी आपकी eyes बन करनी है फिर आपकी टिक्चर butterfly, mina, यह सारे words बोलेंगी fit your eyes till such imaging that you are sailing this creature अभी यह सारे creature के बारे में आपको अगर name बोलू butterfly तो butterfly क्या करता है अपनी पाखे होती ना फिल fly करती ना butterfly फिर मेना मेना इस सींग इस तरह से imaging करना है यह गेव आप घर पे खेले ओके बच्चो फिल नाउ let's draw अभी यहाँ पर draw करना है complete the pictures and labels है अभी यह picture को complete करना है चुल यहाँ पर trunk है तो यह trunk यहाँ पर draw करना है इस तरह से फिर यहाँ पर tail हाथी की elephant की tail draw करनी है फिर ear यह ear है ना इस तरह यहाँ पर draw करना है फिर leg तो है पूरे कांगारू के leg यहाँ पर draw करना है उपर ear तो यह draw करो और इसके name लिखो यहाँ पर tail ear trunk ear और leg उके understand it पुचो यह कांगारू के ears यहाँ पर ऐस होगा ears दो कान है और यह leg legs तो legs हैं years और यहाँ पर ear एक ही ear okay understand चलो now let's write and act अभी यह आपको लिखना है और acting करने act let's write and act acting करने fill in the blank using the hint word given below if I wear a kangaroo I would hope kangaroo क्या करता है hope मतलब कि जाम करना okay koodna if I wear a tiger tiger क्या करता है तो road करता है if I wear a fish fish होती तो क्या करता है swim and bird होती तो fly if I wear a bird I would fly चुलो बच्चों यहाँ पर exercise है say aloud say aloud octopas क्या पढ़ेंगे एक से octopas butterfly butterfly elephant l e kangaroo kangaroo इस तरह पढ़ना आपको सीखना है है न बच्चों फिर let's draw complete these pictures into some plants cell stone and fish तो आपको इसमे क्या करना है इसको इस तरह से line बनानी है complete करना है देखो फिर इसमें color करना है ओके फिर दर्याई मचली होती तो उसमें क्या होता है cell होती है stone होती है face होती है तो यहाँ पर थोड़ा C जैसे picture draw करना है ओके आपको दिखा दू मैं आपको C के से picture आपको ये picture होता है C का picture दर्याई जील ओके octopus पानी में रहता है तो उसे draw करना है color करना है चली यहाँ पर fill in the blank है add full to the words given in the bracket and complete the sentence अभी यहाँ पर fill in the blank है fill in the blank में क्या करना है बच्चू full add करना है actual full full add करना है किसमें add करना है इस ब्रैकेट में है न वर्ड चलो यहाँ पर help तो help फिर में फूल लिखूंगे तो help full मन गया है तो यहाँ पर वो वर्ड लिखना है चलो first है you must be dash to your friend to help to help full full add करना है helpful make a dash drawing to color to colorful अपनी drawing को colorful मनना हो the puppy is so play play में full add करना है playful okay be careful while crossing the road care तो care है इस में यह full add करना है फिर आपको feeling the blank में लिखने नहीं है careful चलो helpful, colorful, colorful, playful and careful इस तरह से देखूं यहाँ पर join the two words, make the word one word इस तरह से आपको लिखना है तोड़ा बहुत चलो यह हमारा let's practice यह practice आपको complete करती है cursive writing practice है फिर हम next चाहेंगे I want your story है next chapter पढ़ेंगे आज के लिए इतना ही यह आपका सारी टैक्स बीकों कहतम करना है workbook में on or book में कैसे लिखना है मैं picture आपको भेज़ूंगी तो आपको करना है बाइबाइब से see you again